नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे अनलॉक 11 गाइडलाइन के बारे में। देश के साथ ही प्रदेश में कोरोना के बढ़ते खतरे को देखते हुए बिहार आपदा प्रबंधन समूह की बैठक में कई अहम फैसले लिए गए हैं। कोरोना को लेकर गाइडलाइन जारी कर दिया गया है। बता दें कि आपदा प्रबंधन समूह की तरफ से जारी गाइडलाइन में प्रदेश में 16 दिसंबर 2021 से 5 जनवरी 2022 तक गाइडलाइन प्रभावी होगी। इसमें सभी प्रदेशवासियों को मास्क लगाने और सोशल डिस्टेंसिंग से संबंधित निर्देश जारी किए गए हैं। बता दें कि इसके उल्लंघन पर संबंधित व्यक्ति और संस्थान के खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है। जारी गाइडलाइन में यह भी कहा गया है कि सभी दुकानें एवं प्रतिष्ठित सामान्य रूप से खुलेंगे। साथ ही साथ दुकान को सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना होगा, मास्क पहनना होगा। वहीं दुकान और प्रतिष्ठान में कोरोना टीका लगा चुके व्यक्ति ही काम कर सकेंगे। नियमों के उल्लंघन पर संबंधित दुकान और व्यक्ति पर कानूनी कार्रवाई होगी। जारी गाइडलाइन में पहले ही बारहवीं तक के सभी निजी और सरकारी शिक्षण संस्थान को खोले जाने की बात कही गई है, लेकिन इसमें भी कोरोना गाइडलाइन का पालन करना होगा। साथ ही साथ यह भी कहा गया है कि ऑनलाइन माध्यम से शिक्षण व्यवस्था को विकल्प के रूप में अभी भी जारी रखना होगा। साथ ही संबंधित विभाग के लोगों को टीका लगाना बहुत जरूरी है। सार्वजनिक स्थलों पर किसी भी प्रकार के आयोजन जिला प्रशासन की पूर्वानुमति तथा कोविड अनुकूल व्यवहार एवं अद्यतन मानक संचालन प्रक्रिया के साथ ही करना होगा। यह भी कहा गया है कि जिला प्रशासन को आयोजन के अनुमान्य व्यक्ति की अधिकतम संख्या के निर्धारण का भी अधिकार होगा। साथ ही साथ यह भी कहा गया है कि विवाह समारोह का आयोजन कोविड अनुकूल व्यवहार एवं अद्यतन मानक संचालन प्रक्रिया के अनिवार्य अनुपालन के साथ ही किया जा सकता है, लेकिन इसमें डीजे एवं बारात जुलूस पर पूरी तरह से रोक लगेगी। साथ ही साथ शादी से पहले स्थानीय थाने में सूचना देनी होगी। सभी पार्क खुले रहेंगे, लेकिन कोरोना गाइडलाइन का पालन करना होगा। सभी धार्मिक स्थल खुले रहेंगे, लेकिन इस दौरान भी आपको कोरोना गाइडलाइन का पालन करना होगा। साथ ही साथ यह भी कहा गया है कि राजगीर कुंड खुले रहेंगे, लेकिन वहां स्नान करने से पहले आपका रैपिड एंटीजन टेस्ट करवाया जाएगा। साथ ही साथ यह भी कहा गया है कि सभी सिनेमा हॉल 50% उपयोगिता के साथ खोले जा सकते हैं। साथ ही साथ यह भी कहा गया कि शॉपिंग मॉल में कोविड अनुकूल व्यवहार यानी कि कोविड गाइडलाइन का जो है पालन करना होगा। जिम, क्लब एवं स्विमिंग पूल में कुल क्षमता के 50% उपस्थिति के साथ इसे भी खोले जाने की बात कही गई है। स्टेडियम एवं स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स खोले जाने जा सकते हैं, लेकिन यहाँ भी जो है कोरोना गाइडलाइन का पालन करना होगा। यहाँ काम करने वाले व्यक्तियों को भी कोविड का टीका लगाना होगा। कोरोना की तीसरी लहर की संभावना को देखते हुए आपदा प्रबंधन समूह द्वारा स्थिति पर निगरानी रखी जाएगी। सोशल डिस्टेंसिंग तथा मास्क पहनने आदि से संबंधित अनुकूल व्यवहार का प्रचार प्रसार किया जाएगा। साथ ही साथ जिला प्रशासन द्वारा इसके अनुपालन करने की भी बात कही गई है और उस पर दंडात्मक कार्रवाई की भी बात कही गई है। साथ साथ यह भी कहा गया है कि अंतर्राष्ट्रीय उड़ान के बाद बिहार आने वाले यात्रियों को विशिष्ट रूप से जांच कराई जाए एवं वैसे देश जहां नए वेरिएंट जैसे कि ओमिक्रोन से पीड़ित मरीज पाए गए हैं, वहां पे यात्रियों को आवागमन एवं उपरांत क्वारंटीन में रखने पर भी विचार किया जाएगा। साथ साथ यह भी कहा गया है कि सभी जिलाधिकारियों को आदेश के अनुपालन हेतु भारतीय दंड संहिता की धारा 144 के अंतर्गत निषेधाज्ञा निर्गत करेंगे। अगर कोई आदेश का उल्लंघन करता है तो उस संबंध में विरुद्ध आपदा प्रबंधन अधिनियम की धारा 2005 की धारा इक्यावन से लेकर 60 एवं भारतीय दंड संहिता की धारा 188 के प्रावधान के अंतर्गत दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी। आपको बता दें कि पिछले कुछ दिनों से जिला प्रशासन जो है वह मास्क को लेकर सतर्क है और लोगों से कार्रवाई भी कर रहा है। जो मास्क लगाकर नहीं चल रहे हैं उस पर दंडात्मक कार्रवाई की बात कही जा रही है। अब तो अनलॉक 11 के तहत भी ये बात कह दी गई है। ऐसे में हमें सतर्क रहने की ज़रूरत है, क्योंकि कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रोन के आने के बाद से एक डर का माहौल लोगों के बीच में बना हुआ है। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।